थारा सीविलाइन अंत्रकत ग्राम सेथपूर खदर के नागरिकों ने जिलाधीकारी को एक प्रातना पत्र पेश करके गाउं में जारी चक्वंदी प्रकडिया पर अनेक सवाल उठाए हैं छेतरी नागरिकों द्वारा शुकरवार को जिलाधीकारी को एक शिकायती पत्र पेश किया गया है जिसमें कहा गया है कि उनके गाउं में सोसी इस्तर के चकों की प्यमाईश हो रही है मूल कास्तकारों के चकों ग्यानी रोट से लगे चकों को पीछे की बंजर भूमी पर परदेशित किये जा रहे हैं प्रातना पत्र में आरोब लगाया गया है कि चकबंदी लेकपाल वने रिक्षक द्वारा उद्योग पतियों वद्धनवान लोगों से साठगाट करके मूल कास्तकारों के चक मूल जोज से हटा कर पीछे दशाय जा रहे हैं जिससे मूल कास्तकारों का खुला उत्पिडन हो रहा है जिसकी शिकायत पूर में भी कास्तकारों दरा उच अधिकारियों से की गई थी लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई कहा गया कि मैं कमजोर वा गरीब तबके का व्यक्ती हूँ प्रातना पत्र में यह भी आरोब लगाया गया कि उध्योग पत्यों की नजर उनकी जमीन पर है और वे चकबंदी बिभाग से साठगाट करके अपना कबजा करने का प्रयास कर रहे हैं जिलादी कारे को पेश किये गए प्रातना पत्र एवं अपनी समस्याओं से अफगत कराते हुए छेतरी नागरिकों ने समबादाता को बताया इस मौके पर शम्शाद अली सलीम एहमद रईस एहमद बिनोत मुस्तकिम गुलाम मौहमद मौहमद वसीम और उंपकास सहीट अन अधिक अधिक वहां पर शिकायत है वाँ पर लेगन लोगों के टेश जो रोट पर उनको पीशा कर दिया है मौल नम्मर वालों को और जो सहर के जैसे अनूराग है और नीटुत्वान यह लोग जैसे वहां रोट पर आगे है कि हमारे चार हाई हैं तार हम लगति हमारे थीन चार्वाई में लगति हमारे थीन चेश रोट पर राजिए वह था पूरा पर इसे वालों के दिया जारा और जो गरीब किसा ने चोड़े वह पिस्तिकल आराए किया मांग करना जाते हैं किया मांग करना जाते हैं यह तो सरी तरवंदी नस्तों यार ने तो हमारे हमारे मूर नंबर दो है